गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आशा करता हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। जिस तरह से हम लोगों ने lesson-1 को काफ़ी अच्छे से रीड किया, उसका काफ़ी अच्छे से हम लोगों ने एक्सरसाइज पोर्शन भी काफ़ी अच्छे से डिस्कस किया, और आप लोगों ने जिस तरह से इस ऑनलाइन क्लास की पढ़ाई को अच्छे से किया और अपना टास्क जितना भी मैं, अ, कहा वो सभी को कंप्लीट किया, इसके लिए बहुत बहुत आप लोगों को शुक्रिया, राइट। तो आज हम लोग देखने वाले हैं lesson-2, राइट, जिसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं क्या कि The Missing Whistle, राइट। क्या The Missing Whistle. अच्छा, विसल मतलब क्या होता है? W H I S T L E, whistles, whistles मतलब होता है कि सीटी, है ना। और मिसिंग that means क्या होता है, ज-, जो भी वर्ड मीनिंग मैं बता रहा हूँ उसको आपको कॉपी में लिखते जाना है, यानी कि lesson-2 लिख लेना है सबसे टॉप में, कॉपी के सबसे टॉप में lesson-2 The Missing Whistle. उसके बाद वर्ड मीनिंग में ये जितना भी मैं सर्कल कर कर के बताऊंगा, सर्कल बना बना करके, तो आपको क्या करना है, उन सभी वर्ड मीनिंग को नोट करते जाना है। तो सबसे पहले देखते हैं the missing. Missing मतलब क्या होता है, राइट। मिसिंग मतलब क्या होता है, ये जो मिसिंग लिखा हुआ है इसका मतलब क्या होता है, मिसिंग that means होता है खो जाना, ठीक है। और विसिल मतलब क्या होता है, सीटी, यानी कि सीटी खो गई थी, है ना, ठीक है। तो खोई हुई सीटी, अ, लेसन का नाम है खोई हुई सीटी, राइट। अब हम लोग देखने वाले हैं यहाँ पे, जैसे ही हम लोग का लेसन स्टार्ट होता है तो कुछ क्वेश्चंस रहते हैं जो हम लोग को डिस्कस करने रहते हैं। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन दिया हुआ है, what do you do when something is lost and you can not find it. कह रहा है कि आप क्या करते हो जब आपका कोई चीज़ खो जाता है, तो आप क्या करते हो, है ना। And you can not find it, और जब आप उसको नहीं, नहीं मिल, नहीं मिल पाता है तो, ठीक है, मतलब खो भी गया है और आप ढूंढ भी रहे हो और नहीं मिल पाता है तो आप क्या करते हो। तो चलिए ये डिस्कस करिए ले आप लोग अपने में। अब हम लोग लेसन स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है आफ्टर लंच, क्या लिखा हुआ है, आफ्टर लंच, यानी कि लंच के बाद, ठीक है। आफ्टर लंच यानी कि आफ्टर मतलब होता है बाद, और लंच मतलब क्या होता है, दोपहर का भोजन, राइट। लंच मतलब क्या होता है, दोपहर का भोजन, यानी कि दोपहर के भोजन के बाद। और बेटा आप लोग को एक चीज़ और डिस्कस, अ, अ, आप लोग को एक चीज़ और इंस्ट्रक्शन दे देता हूँ। जितना भी मैं पढ़ा रहा हूँ उन सभी को आपको अनुवाद भी करना है। जैसे मैं ये या ये सभी पढ़ा दूँ, ये इंग्लिश का ये सब चीज़ पढ़ा दे रहा हूँ, राइट। तो इस सबको क्या करना है, आपको दो चार बार वीडियो देख करके आपको खुद से उसका अनुवाद निकालना है, खुद से उसका अर्थ निकालना है। जैसे ये इंग्लिश में है तो इसका किस तरह से मैं अर्थ बता रहा हूँ, है ना। तो उसी तरह आपको क्या करना है, अर्थ। अब जब आप अटकने लगो तो फिर से एक बार वीडियो देख लेना, ठीक है। तो ये चीज़ें चलिए स्टार्ट करते हैं। आफ्टर लंच यानी कि लंच के बाद, यानी कि दोपहर के खाने के बाद।
अब piglet, P I G L E T, piglet मतलब क्या होता है? पिगलेट मतलब होता है सुअर का छोटा सा बच्चा। पिगलेट मतलब सुअर का बच्चा, है ना। पी आई जी पिग मतलब क्या होता है? देखो पी आई जी पिग मतलब सुअर, और उसी में एल ई टी लग गया है तो पिगलेट मतलब क्या हो गया? सुअर का बच्चा, है ना। Went to see rabbit, went मतलब गया, सी मतलब देखने, किसको? रैबिट को। दोपहर के भोजन के बाद, अब पूरा, अ, इसका, अ, अर्थ बता रहा हूँ। दोपहर के भोजन के बाद सुअर का छोटा बच्चा गया कहाँ जी? किसको देखने? रैबिट को देखने या मिलने, है ना। ठीक है, अब चलिए, कम इन रैबिट कॉल, तो ये देखिए यहाँ पे मिलने आया हुआ है, अन-, बा-, दरवाज़ा बंद है, है ना। सुअर का बच्चा मिलने आया हुआ है, यहाँ पे दरवाज़ा बंद है, राइट। तो और दरवाजे पे खटखटाया होगा तो आवाज़ आता है रैबिट, रैबिट कॉल्ड, रैबिट कहता है कम इन, अंदर आ जाओ। तो अब चलिए, यानी कि घर के अंदर में रैबिट था। आगे अब piglet tried to go in, piglet जो है यानी कि ये जो सुअर का जो छोटा सा बच्चा है, है ना, ये कोशिश करता है, ट्राइड मतलब क्या होता है? कोशिश करना, गो इन अंदर जाने की, बट लेकिन, है ना, लेकिन, बट मतलब लेकिन, ही कुड नॉट ओपन, वह, वह ओपन नहीं कर पा रहा है डोर, द डोर, ये जो डोर है इसको ओपन नहीं कर पा रहा है ये, है ना। तो he could not open the door, वह डोर को ओपन नहीं, नहीं कर सका। ठीक है, परमिशन तो मिल गई कम इन का, लेकिन वो डोर ओपन नहीं कर पाया। अब आगे देखिए स्टोरी में क्या होता है। यहाँ पे लिखा हुआ है कि piglet pushed and pushed, piglet, piglet यानी कि सुअर का जो छोटा बच्चा है क्या कर रहा है? पुश्ड एंड पुश्ड, वही वही मीनिंग रिपीट हुआ है दो बार। तो पुश्ड एंड पुश्ड मतलब क्या होता है? Pushed and pushed that means हो गया आपका कि जोर जोर से धक्का देना, है ना। पुश्ड एंड पुश्ड यानी कि जोर जोर से धक्का, नहीं खुल, नहीं खुला तो जोर जोर से धक्का देने लगा। एट लास्ट यानी कि अंततः, द डोर ओपेंड, जब जोर से धक्का दिया तो क्या हो गया? दरवाज़ा खुल गया। एंड, एंड मतलब और, ही फेल इनसाइड, फेल मतलब होता है गिर जाना और इनसाइड मतलब अंदर। और वो जैसे ही दरवाज़ा खुला, अचानक से जोर जोर से धक्का दे रहा था, अचानक से जैसे ही खुल गया तो फेल मतलब होता है क्या? गिर जाना, है ना, और इनसाइड मतलब अंदर। तो क्या हो गया? अचानक से दरवाज़ा खुल गया और ये अंदर गिर गया। तो इसका अर्थ क्या निकला? एंड ही फेल इनसाइड, और वह अंदर गिर गया, ये अर्थ निकला। अब आगे देखते हैं, व्हाट अ मेस, क्या लिखा हुआ है? What a mess, what a mess, right.
क्या लिखा हुआ है बेटा, ध्यान से देखो, लिखा हुआ है what a mess. अब यहाँ पे कहना क्या चाह रहा है, he said looking around. जैसे ही वो यहाँ पे देखो ये गिर गया है दरवाज़ा खुलने से, तो ये चारों तरफ जब देखता है, अराउंड मतलब क्या होता है, A R O U N D, around मतलब क्या होता है, चारों तरफ। ये चारों तरफ क्या है, कुछ बिखरा हुआ है। और लुकिंग मतलब क्या होता है, देखना। चारों तरफ, राउंड मतलब चारों तरफ, राइट, अराउंड मतलब चारों तरफ, लुकिंग मतलब देखा, और he said मतलब ये इसने कहा, क्या कहा, what a mess. क्या कहा इसने, what a mess, यानी कि कितना मतलब चारों तरफ चीज़ बिखरा हुआ है, कैसे पूरा बिखरा अस्त व्यस्त दिखाई दे रहा है। What a mess. जैसे ही गिरा तो इसको बहुत सारी चीज़ें बिखरी हुई दिखी, तो इसने कहा क्या, looking, he said looking around, वो चारों तरफ देख के बोला what a mess, कितना भी बिखरा हुआ है। अब देखिए इस पिक्चर में, इस पिक्चर में देखिए, rabbit was searching through a drawer. ये देखिए, ये रैबिट क्या कर रहा है कि ड्रॉवर में से, अलमीरा में से, यहाँ पे देखिए कुछ ना कुछ, ये जो ड्रॉवर होता है जिसको खींच के हम लोग खोलते हैं, ये कुछ ना कुछ खोज रहा है, है ना। रैबिट खरगोश, searching, searching S E R C H I N, searching मतलब होता है खोजना, थ्रू यानी कि थ्रू अ ड्रॉअर यानी कि ड्रॉअर में कुछ कुछ खोज रहा था, ड्रॉअर को खींच खींच के सब सामान को फेंक फेंक के कहाँ है कहाँ है। अच्छा क्या चीज़ ढूंढ रहा था, अब आगे देखते हैं। I have lost my whistle, है ना, I have lost, lost मतलब क्या हो जाता है, खो जाना। आई मतलब क्या होता है, मैं, अप, वो, मैं, है ना। ही टोल्ड पिगलेट यानी कि पिगलेट से कहा, टोल्ड मतलब कहा, ही, ही किसके लिए आया है, खरगोश के लिए। ही किसके लिए आया है, खरगोश के लिए, है ना। तो उसने खरगोश से कहा, क्या कहा, ही टोल्ड पिगलेट, उसने सुअर के बच्चे से कहा, क्या कहा कि I have lost my whistle, यानी कि मैं, मेरी सीटी खो गई है। I had this morning, यानी कि सुबह में मेरे पास ही थी। बहुत अच्छे से अर्थ निकालना है बेटा आपको, कभी भी मैं, हो सकता है कि ये पढ़ाने के बाद आपको पूछूंगा तो आप लोग को जवाब देना पड़ेगा। क्या है, I had it this morning, ये सुबह में मेरे ही पास था, बट क्या, बट लेकिन I can not find it now, I can not find it now, लेकिन अभी मुझे नहीं मिल रहा। नाउ मतलब अभी और फाइंड मतलब मिलना, अभी मुझे नहीं मिल रहा।
तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आपका टास्क रहेगा कि ये तीनों जो हमने ये तीन पैरा जो हमने डिस्कस किया है ना, ये वन और ये टू, राइट राइट दिख रहा है, और ये एक मिनट, ये जो तीनों को हमने डिस्कस किया इन तीनों को आपको अनुवाद इसके जिस तरह से अर्थ निकालने हैं, है ना, पढ़ पढ़ के आफ्टर लंच, और नहीं समझ में आए तो काफ़ी अच्छे से आपको वीडियो को फिर से देखना है। तो ये आपका टास्क रहेगा। और जो जो वर्ड मीनिंग मैंने इसमें सर्कल कर करके आपको बताया है उसको आपके कॉपी में नोट डाउन करना है, राइट। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में। आशा करता हूँ ये वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा, राइट। तो जय हिंद।